लंबे अरसे से दलितवादी एजेंडेबाजों को खुद को असुरों और राक्षसों का वंशज बताने की होड़ लगी हुई है और कहते हैं कि जो भी देवी देवता हैं वो सवर्ण जातियों के हैं, बाहर से आए थे और उन्होंने हमारे MOOLNIVASI पूर्वजों को मारकर इस देश पर कब्जा कर लिया। बहुत ही बेसिर पैर की वो लोग बातें करते हैं। उन्हें हर वो बात करनी है जहां पर वो हिंदू धर्म को गाली दे सकें, कुछ जातियों को गाली दे सकें और उनसे अटक लड़ाई ले सकें। ऐसी हर काम उनको करना है क्योंकि यही उनका एजेंडा है। खुद ही को यह लोग पूर्व काल का शूद्र भी बताते हैं, खुद ही को यह लोग पूर्व काल का असुर और राक्षस भी बताते हैं, बल्कि एक भी प्रमाण नहीं है कि असुरों को शूद्र कहा गया हो या शूद्र को असुर कहा गया हो। एक भी प्रमाण नहीं है कि असुरों को हराकर शूद्र बनाया गया हो या कोई शूद्र असुर बन गया हो। लेकिन इन्हें प्रमाण से कोई लेना देना नहीं है, लॉजिक से भी कोई लेना देना नहीं है, अटक लड़ाई लेनी है। अब जिनको ये असुर या राक्षस कहते हैं, उनकी संस्कृति या उनके देवी देवता क्या हिंदुओं से अलग थे? अगर आप हिंदू ग्रंथों को देखेंगे तो उसके एक विचार के अनुसार देव और दैत्य दोनों सौतेले भाई हैं। ऋषि कश्यप की संतानें हैं। उनकी पत्नी अदिति से आदित्य यानी देवता पैदा हुए और दिति से दैत्य पैदा हुए। दनु से दानव, रावण जो कि राक्षसों का राजा था, उसके पिता ब्राह्मण थे। राक्षस घटोत्कच के पिता भीम थे। राक्षस जलंधर के पिता शिव बताए गए हैं। अंधकासुर भी शिव और पार्वती की संतान बताया गया है। राजा कलमाशपाद क्षत्रिय से राक्षस बन गए थे। असुरों के गुरु शुक्राचार्य कौन थे? वो भी तो राक्षस या असुर नहीं थे, लेकिन वो असुरों के गुरु थे, वेदों के ज्ञाता थे, अनेकों यज्ञ कराए। रावण को भी वेदों का ज्ञाता बताया है, शिव का भक्त बताया गया है। राक्षस विभीषण को सप्त चिरंजीवियों में एक मानकर हिंदुओं में पूजा जाता है। राक्षस बर्बरीक को खाटू श्याम के रूप में देवता के तौर पर पूजा जाता है। राक्षस जलंधर की पत्नी वृंदा को देवी तुलसी के रूप में हिंदुओं में पूजा जाता है। राक्षस प्रहलाद को महान भक्त के रूप में जाना जाता है और उनके लिए भगवान विष्णु ने अवतार तक लिया और जो वृंदा थी उनके आराध्य विष्णु थे। राक्षस राजा बलि ने भी कई यज्ञ किए और यज्ञ के दौरान ही वो घटना घटती है जहां तीन पग में धरती नापने की बात चलती है और भगवान विष्णु ने उन्हें अपना परम भक्त भी माना। भस्मासुर, रावण, अंधकासुर आदि अधिकांश राक्षसों असुरों ने ब्रह्मा या शिव की ही उपासना की है। इन्हीं से वरदान लिए हैं, इन्हीं के वो भक्त रहे हैं और उनके कोई अलग से ईश्वर नहीं थे।
उन सारे प्रसंगों का, उन सभी कथाओं का अगर आप आकलन करेंगे तो वो कोई सीख देने के लिए आपके लिए बनाई गई है, लेकिन वो अलग अलग धर्म या मत को मानने वाले लोगों की कहानियाँ नहीं हैं, उनके देवता एक ही हैं, लेकिन जो दलितवादी एजेंडेबाज हैं उन्हें उसके अंदर भी भिन्नता खोजनी है, विदेशी MOOLNIVASI का एजेंडा सेट करना है, इसलिए वो बेसिर पैर की और बेतुकी मूर्खताएं करते हैं। और अगर आप देखेंगे तो अनेकों की आपस में रिश्तेदारियां रही हैं और मित्रता रही है, जिन्हें आप असुर कहते हैं या राक्षस कहते हैं, उनकी मनुष्यों से और देवताओं से। ऋषि वृषभा का विवाह राक्षसी कैकसी से होता है और उनका बेटा रावण होता है। श्री राम की राक्षस विभीषण से बहुत अच्छी मित्रता रहती है। सीता माता के प्रति राक्षसी त्रिजटा का बहुत अच्छा व्यवहार रहता है, वात्सल्य रहता है। मथुरा के राजा कंस के पूतना व बकासुर आदि राक्षसों से मित्रवत संबंध दिखाए गए हैं। भीम का विवाह राक्षसी हिडिंबा से होता है। अनेकों प्रमाण आपको वहां पर मिल जाएंगे। फिर भी जो दलितवादी हैं वो आज के SC-ST को बरगलाने और बाहरी आक्रमण व अत्याचार की बात को सत्य सिद्ध करने के लिए यह कहते रहते हैं कि सभी असुर यहाँ के MOOLNIVASI थे व उनसे छल करके आर्यों ने आकर उन्हें हरा दिया और भारत में अपनी संस्कृति थोप दी। ये पुरानी कहानियों को आधा अधूरा करके मनगढ़ंत करके सुनाते रहते हैं। और इसी क्रम में कहते हैं कि राक्षसों के जो राजा बलि थे वो हमारे पूर्वज थे, उनसे जो भूमि थी वो देखिए विष्णु ने छल से छीन ली। लेकिन ये आगे की कहानी नहीं बताते कि उसे परम भक्त मानकर परम धाम देने की कथा भी है। और इसी में यह पूछना चाहिए कि राजा हरिश्चंद्र तो राक्षस या शूद्र नहीं थे, लेकिन उनके साथ भी तो कितना कठोर व्यवहार हुआ। अरे राजा बलि को तो कोई कष्ट नहीं मिला। राजा हरिश्चंद्र की अगर आप कहानी पढ़ेंगे तो उन्हें तो घोर कष्ट मिले, अपार कष्ट मिले, लेकिन कोई भी हरिश्चंद्र का वंशज इस बात को लेकर धर्म को गाली नहीं देता और देशी और विदेशी की कहानी नहीं गढ़ता है। द्रौपदी के साथ भी तो घोर अपमान हुआ। भगवान विष्णु ने तो ऋषि भृगु की पत्नी की हत्या भी की थी, लेकिन कोई भी उनका वंशज इस बात के लिए विष्णु की निंदा नहीं करता, हिंदू धर्म को गाली नहीं देता। हर कोई जानता है कि कुछ कथाओं के कुछ अर्थ हैं, हो सकता है कुछ कथाएं ऐसे ही रच दी गई, लेकिन उनका अर्थ यह नहीं लेता कोई कि हमें अपने धर्म को गाली देनी है या आपस में एक दूसरे से लड़ाई झगड़ा करना है। लेकिन ये सारे एजेंडे कुछ जातियों के दिमाग में फिट करते हैं। दलितवादी एजेंडेबाद हर चीज पर धर्म को गाली देना, पूर्वजों को गाली देना और आपस के कुछ समाजों में लड़ाई करवाना और कुछ समाजों के बीच में खाई चौड़ी करना और उनको आपस में झगड़ा करवाने की कोशिश करना। इसी कोशिश में ये लोग एक बहुत घटिया कहानी रचते हैं। महिषासुर को अपना बाप दादा बताते हैं और कहते हैं कि एक वैश्या स्त्री दुर्गा को लाकर आर्यों ने हमारे पूर्वज महिषासुर को मरवा दिया। अब इसमें इतनी घटिया इल्जाम लगाने के बाद भी इस देश में जो हिंदू हैं वो कुछ नहीं करते, कोई कठोरता के साथ इनका विरोध नहीं करते।
वो एक अलग विषय है चर्चा का, लेकिन अभी इसी टॉपिक पर रहते हैं। इतनी घटिया और नीचता की बात करने वाले ये लोग जो कथा लिखी है उसको नहीं प्रमाण मानते, अपने मन से कुछ भी कहानी उसकी रच देते हैं जिसका कोई प्रमाण नहीं है। ये अपने मन से उसमें कुछ भी उल्टा सीधा जोड़कर अपने घटियापन की कहानी गढ़ लेते हैं। इन्हें हिंदू देवी देवताओं द्वारा मारा गया हर दुष्ट आदमी अपना पूर्वज दिखता है और फिर उस पूर्वज को यह जबरन एससी और एसटी समाज के ऊपर थोपने की कोशिश करते हैं, उन्हें बरगलाते हैं और कहते हैं कि नहीं देखो यही तुम्हारा रहनुमा, यही तुम्हारा बाप दादा है, और ऐसा मानने का उनके ऊपर दबाव बनाते हैं और SC-ST में जो लोग इनकी बातें नहीं मानते उनकी ये निंदा करने लगते हैं।
तो हम किस जात के हैं? हम तो चमार हैं, डंके की चोट पे कहते हैं। नहीं, ओबीसी की बात करते हैं, एससी की बात करते हैं, हम सनातन की बात करते हैं। हमारा एक ही एजेंडा है राम जी, एक ही एजेंडा है सनातन धर्म संस्कृति, एक ही एजेंडा है गदा मुगदर हनुमान जी।